पुलिस अब मशूर फिल्म निर्देशक संजा लीला भंसाली से पूछताच करेगी मुंबई पुलिस जानने की कोशिश करेगी के सुषान की डिप्रेशन के पीछे वज़ा क्या थी संजा लीला भंसाली से पूछताच करेगी मुंबई पुलिस शुषान के सूसाइट को लेकर सवाल जबाब करेगी पुलिस सुषान के सूसाइट के 18 दिन बाद ही पुलिस की तप्तीश जारी है कयासों का दौर जारी है सवालों का सफर जारी है ये पूछता आज कब होगी ये वक्त तै नहीं है लेकिन समन भेज दिया गया है माना जा रहा है कि बांदरा पुलिस जल्द ही उनसे पूछता आज कर सकती है पुलिस इस बात की जाँच में जूटी है कि सुशान्थ सूसाइड जैसा फैसला करने पर क्यों मजबूर हुए क्या इसके पीछे कोई नीजी वज़ा थी या फिर कोई प्रोवेशनली दुश्मनी जानकार बताते हैं कि संजय लीला भनसाली ने कुछ फिल्में शुशान्थ को आफर की थी वो फिल्में नहीं बन बाई दरसल सुशान्थ फिल्म पानी के साथ जुड़े हुए थे उसी कांट्रेक्ट की वज़़ से वे भनसाली की फिल्में नहीं कर पाए पुलिस को उमीद है कि भनसाली से पूशताज में कोई एहम जानकारी मिल पाए अभिनेता सुशान्थ सिंग राजपूत की मृत्यू की जाज कर रही बांदरा पुलिस ने अब निर्माता निर्देशक संजय लीला भनसाली को समंज बेजे हैं संजय लीला भनसाली को इन्वेस्टिगेशन जॉइन करने के लिए कहा गया है और उनहें बांदरा पुलिस टेशन आकर स्टेट्मेंट रेकॉर्ड करने के लिए कहा गया है सूत्रों की माने तो संजय लीला भनसाली ने सुशान्थ को एक बड़ी फिल्म ओफर की थी नहीं बाहर जा सकते हैं उस नियत समय के अलावा लोगों को बाहर जाने के जाज़त नहीं है नवी मुंबई और पन्वेल में भी आज रात बारह बचे से लॉकडाउन लगा जाएगा आने में 15 दिन में करोना के मामले दो गुना हो गए है इसे देखते हुए ठाने और डुम्बी वली में 10 दिन के लिए कड़ाई से लॉकडाउन लागू किया गया है सिर्फ एसेंशल और मेडिकल इमरजनसी के लिए लोगों को घर से बहार निकलने की इजाज़त है कल्यान और दुम्बी वली में 12 जुलाई तक टेक्सी, आटो और बस नहीं चलेगी मगर इसेंशल सर्विसेस के अगर करमजरी उसे में है या तो इमरजनसी पेशन्ट है तो उनी के लिए आला हुए मुंबई में करोना का ग्राफ हलका सा काबू में आता दिख रहा है और मुंबई से सटेश शहरों में बहुत तेजी से नए केसिस बढ़ रहे है मीरा भायंदर मुंसिपल कॉर्परेशन ने बुद्वार से ही लॉकडाउन लगा दिया है जबकि नवी मुंबई और पन्वेल में 3 जुलाई को आधी राथ से लॉकडाउन लग जाएगा नवी मुंबई में दूट डैरी की दुकान सुबह 5 से 10 बज़े तक खुलेगी बाकी जरूरी दुकाने सुबह 9 से शाम 5 तक APMC और इंडस्टियल कॉरिडोर MIDC को लॉकडाउन से छूट रहेगी अगर ये कोरोना वायरस का जो चेन है इसको अगर हमको तोड़ना है इसको रोकना है तो और साउधानी बरतनी चाहिए क्योंकि ये देखा गया है कि जहां पर्टिकुलर्ली डैंसली पॉपुलेटर्ड एरिया में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं होता है ये हमने देखा है उलास नगर में भी लॉकडाउन लग गया है वसई विरार मुनसिपल कॉर्परेशन ने 18 इलाकों में लॉकडाउन लगाया है मिशन बिगन के बाद करोना के मामले ज्यादा तेजी से बढ़ रहे है ठाने में करोना के 9135 केस कल्यान डोंबी वली में 6925 केस उलास नगर में 1982 केस और नवी मुंबई में करोना के 6823 से ज्यादा केसिस हो गया है दिखा उस पर एक्शन इनिशेट किये जाएगी पुलिस के तहट मुंबई से मुस्तफा शेक और ठाने से विक्रान चौहान के साथ दिवेश सिंग आज तक मुंबई में करोना के मामले 80,000 के पार हो गए पर बीमसी कमिशनर इकबाल चहल का मानना है कि मुंबई में हालात काबू में है उनसे बात की हमारे समवादाता पंका जुपा ध्याए में पंडेमिक से लड़ाई के लिए वेड़ू इस्टैंड हम कहा रहें अर एक एक टेक बेटल जीट के अल्टिमिल यह वार जिता है लेकिन सर इस बात से भी इंकार नहीं कि आ जा सकता है कि मुंबई में कोवड नाइटीन की संक्याब असी हजार को छोने को आई है निचाए हमारे पास 80,000 केसिज हैं पर अज जो हॉस्पिटल में हमारे पास कोवड पॉस्टिव पेशिंट जो बेट्स पे हैं सर्फ 9,000 हैं और हमारा जो अभी डिस्चाज रेट है कंट्री में हाईस चला गए अल्मूस्स सिक्स्टी परसेंट हम टच कर रहे हैं डिस्चार्ज आपने मिशन सेव स्क्राटिजी ये इनिशियेट किया हुआ है लेकिन आज के दिन भी पेशिंस कंप्लेइन कर रहे हैं कि हॉस्पिटल में बेट की कमी है कहां पर कमी आ रही है आज कल शाम को हमने हमारे पास जो 15 से लोगों की पॉस्टिव की लाइन लिस्ट आई थी वो हमने दोपैर को तीन बेट सब को बेड़ लॉट करके शाम को हमारे पास 3200 बेड, कोवेट बेड, ऑक्सिजिन बेड और 140 आईसियू हमारे पास खाली पड़ा हुआ था रेम्डेसिवीर ये जो ड्रग है, इसकी अवेबिलेटी को लेकर काफी सवाल उठा जा रहे हैं पबलिक हॉस्पिटल्स में इसको लेकर बीमसी अपनी तरफ से क्या कदम उठा रहा है ये जानना चाहते हैं जो रेम्डेसिवीर मेडिसिन है, इंजेक्शन है, बड़ा लाइफ सेविंग है और इसके पीछे हम हाथ दो के पढ़ गया थे साथ दनों से हमने दो काम किये, पहला हमने काम किया कि इमेजली टेंडर निकाला, उसमें जो हैट्रो कंपनी है, उन्होंने पाटिस्पिट किया है, आज हम उनको वर्ड़ को दे रहे हैं, और कल सुबह से सप्लाई सॉस्पिल में शुरू हो जाएंगी, इसके अलावा, जो भार सरकार न से वो कारगो में बंबई एरपूट पे स्टक अप था, फरंतु सभी के प्रयासों के बाद में, वो कल शाम को कंसाइन्मेंट रिलीस हो गया, और सिपला कंपनी के जो सीओं हैं, उन्होंने मुले आजवाशन दिया है, कि अगले चार दूनों में, वो तीन हजार पेशेंट तो इसको हमने देखा, तो उसके आप से हमने जब खोशिश की, हमें आज वो सफलता मिली और अभी इसकी प्रड़क्शन शुरू हो जाएगी. And there would be at least 5,000 patients who are under the oxygen who stand benefited from this drug. बिल्कुल, इसके बाद में, अगर गोल्डन आवर में ये इंजेक्शन दिया जाता है, तो एक्सपर्ट का कहना है, कि पेशेंट का बचना लगबगता हो जाता है, इसके लिए हम जो गरीब पेशेंट हमारा, उसको मुवथ हम ये सप्लाई करेंगे, और एक भी पेशेंट ना जान न जाए, इसका हम बुरे जान लगा देंगे, आखरी सवाल आपसे ये है कि आधा साल तो निकल गया, ये जो फ्लैटनिंग ऑफ दे कर्व की बात थी, वेना भी गोंटो अचीव दा है, उसमें अभी मैंने आपको बला कि तिंक्स अर इन टोटल कंट्रोल, और हम आ आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले